Good afternoon dear children. हम हिंदी में पाठ चौदह मतलब लेसन फोर्टीन कर रहे हैं, जिसका नाम है नटखट चूहा। तो ये कहानी एक, जैसे हमें इसके नाम से पता चल रहा है, ये कहानी एक चूहे के बारे में है और वो बहुत नटखट है, मतलब बहुत शरारती है। तो ये कहानी है कि वो किस तरह से अपने बिल से बाहर निकलकर शहर की ओर जाकर कुछ शरारत करता है। तो ये सारी कहानी उसकी शरारतों के बारे में है, ठीक है। तो अभी तक बच्चों हमने पढ़ा कि जो चूहा है एक बिल में रहता है और बहुत दिनों तक वो अपने बिल से बाहर नहीं आ पाया क्योंकि बहुत बारिश हो रही थी। तो बारिश के मौसम के कारण वो बाहर नहीं आ पाया और अब वो बहुत बोर हो गया है, वो बाहर जाना चाहता है, वो शहर की ओर जाता है। सबसे पहले वो जाता है एक कपड़े की दुकान में और कपड़े की दुकान में जाकर वो दुकानदार से अपनी टोपी के लिए कपड़ा मांगता है। उसको देखकर दुकानदार उसे पसंद नहीं करता और उसे बोलता है जा यहाँ से, और उसे खूब डांट लगाता है। और जब चूहे को अब शरारती चूहा है उसे कुछ शरारत सूझती है तो वो दुकानदार को धमकी देता है, उसको बोलता है, उसको वार्न करता है कि अगर वो उसको टोपी के लिए कपड़ा नहीं देगा तो वो अपने सेना लाकर, तो वो एक गाना गाता है जिसमें वो कहता है कि वो अपनी सेना लाएगा, रातों रात मैं आऊँगा, अपनी सेना लाऊंगा, तेरे कपड़े कुतरूंगा, तो तेरे सारे कपड़े कुतर दूंगा, काट दूंगा। तो डर के मारे दुकानदार उसे टोपी के लिए कपड़ा दे देता है और बहुत ही अच्छा रेशमी कपड़ा उसको देता है। फिर उसके बाद वो दुकान से निकलकर सोचता है कि अब ये टोपी है, कपड़ा है, और हम जब कपड़ा कोई खरीदते हैं उसके बाद हम उसको सिलाते हैं, उसको सिलने के लिए देते हैं, स्टिचिंग के लिए देते हैं। तो वो अपनी टोपी स्टिचिंग के लिए देता है, सिलने के लिए एक दर्जी के पास जाता है। तो दर्जी भी उसे खूब डांट लगाता है कि जा यहाँ से, तू यहाँ क्यों आया है। और उसको भी फिर वो बोलता है मैंने टोपी सिलनी है, और दुकानदार जो दर्जी है वो मना कर देता है कि बिल्कुल नहीं, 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 मैं तेरी टोपी बिल्कुल नहीं सिलने वाला। फिर वो आ, फिर से वही शरारत करता है क्योंकि वो नटखट चूहा है, वो उसको कहता है दर्जी को, रातों रात में आऊँगा, अपनी सेना लाऊंगा, तेरे कपड़े कुतरूंगा, कि तेरे जो सारे कपड़े दुकान में रखे हैं उसको कुतर दूंगा, काट दूंगा। तो डर के मारे जो जो दर्जी है वो उसकी टोपी सिल देता है।
अब जब वो टोपी पहनता है चूहा तो उसको लगता है ये बहुत सिंपल है, बहुत सादी सी टोपी है। अब मैं इस टोपी को कुछ अच्छी सी बनाने के लिए इसमें सितारे लगवाऊँगा। फिर वो एक सितारे की दुकान में जाता है जहाँ बहुत चमकीले सितारे हैं रखे हैं, वहाँ जाता है और फिर वही बात करता है उसको कि मेरे सितारे लगा दो, वो मना कर देता है। फिर से वो एक गाना गाता है और इस टाइम वो बोलता है, रातों रात मैं आऊँगा, अपनी सेना लाऊँगा, तेरे सितारे बिखेरूँगा, कि उनको इधर उधर बिखेर दूँगा मैं। और जो सितारे वाला है, जो का दुकानदार है, वो डर कर उसके, उसे कहता है कि मैं तुझे सितारे भी दूँगा भैया और उनको उसमें टांक भी दूँगा, उसमें लगा भी दूँगा। अब उसके बहुत सुंदर सी जो टोपी है वो तैयार हो गई है और अब वो एक नई शरारत करने वाला है, वही हम अब पढ़ने जा रहे हैं। तो आप नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे और हम पढ़ेंगे कि अब वो जब उसकी टोपी तैयार हो गई है उसके बाद वो कहाँ जाता है और वो किस तरह से सबको परेशान करता है। ठीक है बच्चों?